चंत्रशेकर राजाग जी अपने भीमार में के ओफिशिल पेश पर लाइब आये थे और उन्होंने मोदी जी के बारे में बहुत सी बाते कई और मोदी जी को एक खुला चेलेंज किया है कि जैने दोस्तो चलिए स्टार्ट करते हैं भोजन समाज की अपडेट दोस्तों जो सबसे में लिए अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही मोदी जी को लेकर मोदी जी के प्रशन्शक रहें बिटेंग के नेता और अर्थ शास्त्री मेकनाथ देसा ही ने अम मोदी जी की निराश मत दादा मोदी जी को दुबारा बहुमत नहीं देंगे आगे मेकनाथ देसाई ने कहा है कि मोदी जी ने जरूल से जादा वादे किये थे और वह अपने वादों पर खड़े नहीं उतरे दोस्तों आखरी में मेकनाथ देसाई ने कहा कि बरहान लोग निराश है और और उनके अंदर कही न कही ऐसी बहना है कि अच्छी दिन अभी तक नहीं आये हैं दोस्तों यह वात है कही थी मेगनाद देशाई ने जो ब्लिटेंग के एक बड़े नेता है दोस्ता अउली कबर जो निकल कर आ रही है वह आ रही है बिहार से महागडबंदन को लेका बिहार क मॉंगेर स्याइड से महागडबंदन से टेड़े चाहते हैं तो तेस्वी यह beweन संपके दिया कि हमारे महागडबंदन में ऐसे बहाउबल quickestा की जरूरत नहीं है याने की दोस्तों तेश्वी यहाद्व अनन्त सिंग को महागडवंतन में शामिल नहीं करना चाहते और नहीं महागडवंतन से टिकट देना चाहते दोस्तो अगली अबडेट निकल कर आ रहे है भीमार्मी दिल्ली से आप लोगों को इब बात पता होगी कि दिल्ली में भीमार्मी द्वारा सविधान जागरुकता अभ्यान चलाया जा रहा था जिसमें भीमार्मी के कारे करता सातों लोग सभा सीटों में गए और सतर भ्यान सभा सीटों में गए और उन्हें सविधान के बारे में लोगों को जागरुक किया दोस्तो इस सविधान जावरुकता अभ्यान की अध्यक्ष्टा कर रहे थे इसे लीड कर रहे थे भीमार्मी के दिल्ली प्रभारी सुजीत समराट जी और इसमें भीमार्मी के सभी कारे करता पदधिकारीं का सयोग कर रहे थे जिसमें रहुल नापपाल जी भी थे और भहुत लोगों को पता होगा की भी मारमी के संस्तापक एडवकेट चंटरशेकर आजात को महाराष्ट में एक होटल में नजर बंद कर दिया गया था और उसके बाद उन्हें गिरफतार कर लिया गया था हाला कि दोस्तों दो तिन घंटे बाद रात को 11-12 बजे उनको छोड़ दिया गया उसके बाद वो अपने होटल में वापीस आ गये इसको लेकर भी मारमी के कारे करताओं में महाराष्ट के भी मारमी के कारे करताओं में काफी ज़्यादा भुस्सा था और काफी ज़्यादा आक्रोश देखने को मिला दोस्तों इस सब के बाद चंटरशेकर आजात जी अपने भी मारमी के ऑफिशल पेज पर लाइब आये थे और उन्होंने मोदी जी के बारे में बहुत सी बाते कई और मोदी जी को एक खुला चेलेंज किया है कि वो अगले आने वाले चुनाओं में वो कुछ बड़ा करने वाले हैं और मोदी जी को दिखा देंगे कि उनके अंदर कित्ती ताकत है और भी मारमी क्या कर सकती है दोस्तों उन्होंने एक शाहिर के माद्यम से मोदी जी को चैलेंज किया है वो वीडियो में आप लोगों को दिखाना चाहता हूं तो आप लोगों वीडियो देखिए हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है बहुत जल्ब मुलाकात होगी तुमसे और ऐसी मुलाकात जिसके परिणाम तुम्हें खुद भूकत में पढ़ेंगा जैवीम दोस्तों इसके बात भी भीमा अर्मी के परमूख चंदरशेकर आदने बहुत सी बाते कहीं है जो आप लोगों के लिए जानना बहुत जरूरी है जैसा कि उनको भीमा पोरे गाव जाने से रोखा जा रहा है वहापे सविधान की विरूत कोई काम किया है जिससे उन्हें भीमा पोरे गाव जाने से रोका जाए हाला कि दोस्तों भीमा अर्मी की संस्तापक चंदरशेकर आजक जी ने अपने ब्लॉग के जरिये बताया है कि वह किसे से नहीं डरते है लेकि वह अबावा साम के द्वारा रचीत सविधान का सम्मान करते है आदर करते है इसलिए चुप बेठे है जैसा कि दोस्तों उन्हें अपने ब्लॉग में आगे कहा है कि ये जो सरकार है ये अमबेटकरवादी विचारधर को खतम करना चाहती है और अमबेटकरवादी लोगों को दबाना चाहती है लेकिन वह ऐसा नहीं होने देंगे और को अपने जुकने वाले नहीं है दोस्तों उन्हें अपने वीडियो में आगे कहा है कि जिस तरह से ये सरकार सविधान को खतम करना चाहती है लेकिन हम खतम नहीं होने देंगे उन्होंने क्या कहा है आप लोग खुदी देग लिजिए यहां सविधान को आपने खतम कर दिया है, सविधान तब खतम होगा जब अम्बिड़करवाद खतम हो जाएगा, जब बहुजन समाज के लोग संगस करेंगे, बहुजन समाज के लोग संगस करेंगे, एक कारे करता वो जिम्मेदार है भीमार्मी का, भीमार्मी का परमुक बा दोस्तों आपने वीडियो के आदम से देखा ही होगा कि शेंदर शेकराज़ जी ने क्या क्या कहा है और आपको ये बात है कितनी सही लगी और उनके साथ कितना गलत हुआ मुझे नीचे कमेंड में जाकी जरूर बताईएगा दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसं बोचनी चाहिए हर किसी को भॉजन समाज की अपडिट मिलनी चाहिए दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो पिली से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए नीचे ही एक लागवर का सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दीजिए और बाजय में एक नोटिफिकेशन बेल का उप्शन है उसे भी दबा दीजिए हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहने मिल जाएगी आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत पुत धन्यवाद मिलते है अबले वीडियो में तब तक तिलिए जय भीम जय भा कर दो कैसा अबले पहना यहाओ जाएग का लिए ऑम रूले होएगा एंङग एंवार om म heh उछने है और भार में तो कल र üzमसिए हैं दो क्लिएब क करते हैं अभा कन दीका पुत पुत प्लिएओगास में तैंज वाओ जो कैं ते वआर